Hey guys, very good morning. कैसे हैं आप लोग? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। और टाइम मैं बता देती हूँ, साढ़े आठ हो गए हैं। राधे राधे, जय श्री राम। और कॉफ़ी बना लाई हूँ, आप लोग पी सकते हो। और तलान साहब और लक्की साहब जो है वो सो रहे हैं। <clears throat> और मेरे को होगी थोड़ी सी गले में खरासी और जुकाम जैसा कुछ लग रहा है मुझे। और उठी थी मैं साढ़े छः बजे, दोनों चैनल की वीडियो अपलोड की और कूड़े वाला ट्रैक्टर आ गया था वो डाल के आई, फ्रेश हुई और एक्सरसाइज की और कलर लगा। कलर बेसिकली पता आज लगाना तो नहीं था, लेकिन अचानक कहीं जाना पड़ गया और सारे जो है बाल जो है वो वाइट हो रहे हैं, तो ऐसे अच्छा भी नहीं लगता है। तो किसी के यहाँ ना कीर्तन है, मेरे किसी फ्रेंड के यहाँ, तो वहाँ जाना है। और शायद बड़े वाले नंद है उसके पास भी चले जाएं, पर उसका पक्का नहीं है। तलान साहब का मूड देखूंगी क्या मूड बोलता है। और <clears throat> मेरी तो तबीयत ऐसी ही है, रफ एंड टफ रहती हूँ मैं। तो अभी कलर लगा लिया, कॉफ़ी पी ली है और अभी साथ साथ मैं देख रही थी अनुपमा। तो फिर आप लोगों से गुड मॉर्निंग नहीं बोला था क्योंकि दोनों फ़ोनों पे ना जो वीडियो है वो अपलोडिंग पे लगा रखी थी, तो इसलिए। तो अभी मैं करूँगी काम स्टार्ट और शायद तब तक दूध वाले भैया भी आ जाएंगे, तो ऐसा कुछ है। बेसिकली आज ना दूध के लिए मना करना था, लेकिन शाम को ध्यान नहीं रहा, तो अभी उसको मना कर दूँगी, कल के लिए दूध ना लेकर आई। तो ये दूध है ना बहुत सारा रखा हुआ है, या फिर देखती हूँ पनीर या खोया निकाल के रख देती, क्योंकि शायद इस हफ्ते गुड्डी आएगी तो गुड्डी के लिए कुछ मिठाई वगैरह बना दूंगी, तो देखती हूँ अभी।
तो अभी मैं आ गई हूँ किचन में, और किचन में ना सवेरे सवेरे जैसे चाय लेते हैं ना मेरे हस्बैंड, तो उनको ना मतलब हैवी ब्रेकफास्ट चाहिए होता है। तो आज मैं कुछ और मीठा या और कुछ न दे के आज यहाँ पे मैंने एक बनाया है पराठा। और पराठा किस चीज़ का बनाया है, बेसिकली जो आलू की चटनी थी ना, उस चटनी से ये पराठा बनाया है। और दो रोटी जैसे पूरी बड़ी बड़ी बेल के और उसके बीच में चटनी डाल के, और तब ये मंदी आंच पे ये पराठा सेका था, थोड़ी कसूरी मेथी डाल के। आटे में ही बेसिकली कसूरी मेथी और नमक अजवाइन डाल दिए थे और फिर बीच में आलू की चटनी डाल दी थी।
तो ऐसे कोई भी चटनी हो ना मेरे पास, तो वैसे ऑलरेडी मतलब फ्रिज में कोई ना कोई कोई ना कोई चटनी रहती ही रहती है। तो जैसे सब्जी खाने का मन नहीं होता ना, और तो ऐसे परांठे, चाहे लाल चटनी हो, हरी चटनी हो, कचरी की चटनी हो, कोई भी मतलब कोई भी चटनी हो, मैं ऐसे परांठा बना देती हूँ। और ये आप यकीन मानो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये परांठा बन के तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे ये बन गया है, तलांजी की थाली लग चुकी है और उनको मैं दे के आऊँगी। और अभी यहाँ पे शाम का टाइम हो गया है, सवेरे से सीधा मैं शाम को मिल रही हूँ आपसे, यानी पाँच बजे के आसपास का ये टाइम है। क्योंकि बीच में ना मेरे को बुखार हो गया था तो मैं पूरा दिन लेटी ही रही थी, बहुत ज़्यादा ठंड चढ़ के और बुखार हो गया था। तो अब यहाँ पे सब्ज़ी तो भाई बनानी थी, काम चलता नहीं है। तो यहाँ पे ना आलू और गोभी स्टीम कर ली थी मैंने, और अभी यहाँ पे दूसरी गैस पे मैंने चाय रख दी है और मैं थोड़ा सा नमक डाल के चाय लेऊँगी और तेलन तेलांजी के लिए भी चाय बना रही हूँ। तो यहाँ पे देसी घी डाल दिया है, जो मैंने ताया हुआ था वो देसी घी डाल दिया था, दो साबुत मिर्च डाल दी है और जीरा डाल दिया है क्रैकल होने के बाद। अभी मैंने चॉपर में टमाटर और प्याज और लहसुन ये तीनों बारीक चॉप कर लिए, ये देखो। और एक शॉर्टकट रास्ता बताऊंगी, अगर, अगर आपके पास टाइम कम है तो आप ऐसी सब्ज़ी बना सकते हो, बहुत टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी भी। और स्टीम वाली सब्ज़ी में ना बहुत ज़्यादा, मतलब मेरे को पर्सनली अगर मैं बताऊँ ना, सबसे ज़्यादा टेस्टी मुझे जो सब्ज़ी लगती है ना वो स्टीम वाली सब्ज़ी लगती है। और बेसिकली जो हेल्थ कॉन्शियस लोग हैं उसके लिए भी बेस्ट ऑप्शन होता है स्टीम करके वेजिस खाने का। तो यहाँ पे जो बेसिक से मसाले हैं वो डाल दिए हैं मैंने, यानी हल्दी, धनिया और थोड़ा सा गरम मसाला और लाल मिर्च देगी वाली कलर के लिए, और थोड़ा सा नमक डाल दिया है। और तड़के में ही जैसे जीरा क्रैकल होना था ना, उसी टाइम मैंने कसूरी मेथी डाल दी थी। अभी यहाँ पे जो है ये सब्ज़ी जो स्टीम हो, होने रखी थी वो स्टीम हो चुकी थी, तो मैं वो उसमें मसाले में बेसिकली वो मिक्स करूँगी। अभी क्या हुआ कि सब्ज़ी की तरफ मेरा ध्यान था और चाय मेरी थोड़ी सी गैस पे निकल गई। अब निकल गई तो भाई काम ज़्यादा बढ़ेगा। तो अभी यहाँ पे जो हरी मिर्च है ना वो मैं ऊपर से तोड़ के आ, मैं डालती हूँ सब्ज़ी में। जो मेरे रेगुलर मेरे व्लॉग्स देखते हैं उनको पता ही मैं क्यों डालती हूँ। तो क्योंकि तलन साहब को ना तीखी सब्ज़ी कतई पसंद नहीं है और मुझे फीकी सब्ज़ी कतई पसंद नहीं है। तो यहाँ पे ऐसा कुछ है तो वो सब्ज़ी खाएंगे तो उनको ज़्यादा तीखी नहीं लगेगी, मैं ये हरी मिर्च ले लूँगी तो मुझे तीखी लगेगी, तो ऐसा मैं बना लेती हूँ। तो बस यहाँ पे ये इसमें देखो जैसे वीडियो में कलर आ रहा है ना, एक्चुअल में कलर बहुत अच्छा था लेकिन वीडियो में थोड़ा सा कम कलर आया, लेकिन बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनी थी ये।
तो यहाँ पे यहाँ पे कुछ ये नारियल की कुकीज़ रखी थी और ये ले लेंगे। और बेसिकली मैं उन्हीं को दे रही हूँ, बाकी मेरे को तो खाना नहीं है क्योंकि मैं आधा कप चाय ना नमक डाल के ही लेनी थी मेरे को, तो वही मैं डाल रही हूँ। और बेसिकली उनके लिए बना रही थी चाय, लेकिन उन्होंने मना कर दिया कि मेरे अकेले के लिए मत बना। फिर अब मेरे को ये रहता है कि अगर मैं नहीं पीऊँगी तो वो भी नहीं पियेंगे, तो फिर मैंने कहा चल दो घूँट ले लेती हूँ, क्या कोई मरी थोड़ी जा रही है, दो घूँट अगर पी लूँगी तो। तो ऐसा कुछ था, तो मैं ऐसे थोड़ा सा कर लेती हूँ। तो अब ये होगी है चाय रेडी। और अब ये रात को मेरी तबीयत हद ज़्यादा ख़राब हो गई थी, तो अभी जैसे जुकाम और बुखार हो जाता है ना, गले में खराश हो जाती है, तो एक उसकी ना देसी दवाई मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, मतलब बेसिकली कर रही हूँ। अब ये कास्ट आयरन की कढ़ाई है और इसमें मैंने गाय का देसी घी डाल दिया है और ये घर का बना हुआ बेसन है, ऑर्गेनिक सारी चीज़ें जाएंगी इसमें, ऑर्गेनिक ही बेसन है और ऑर्गेनिक ही ये घी है, ऑर्गेनिक ही इसमें खांड जाएगी। तो अब घी डाल के और बेसन को ना अच्छे से भून लूँगी और भूनने के बाद इसमें डाल देंगे गर्म पानी। आप गर्म पानी डाल सकते हो, आप दूध डाल सकते हो, आपकी अपनी चॉइस है। आप चाशनी बना के भी डाल सकते हो। बेसिकली चीनी का इस्तेमाल मैं नहीं करती हूँ। और यहाँ पे मैं करूँगी जैसे ये बबल्स आने शुरू हो जाते हैं ना बेसन में और हल्का सा हना कलर चेंज हो तभी आपने पानी डाल देना होता है। और इसको थोड़ा सा लिक्विड बनाना होता है। ये जो बेसिकली बेसन का हलवा है, ये हलवा जो होता है ना थोड़ा टाइट होता है, लेकिन ये थोड़ा जैसे रबड़ी टाइप हो जाता है ना, उस टाइप से कुछ बनाऊंगी, मतलब ये बनता है। और इसको ना जैसे थोड़ा थोड़ा करके ना जैसे चम्मच से ना मतलब खाते हैं तो अच्छा गला सिक जाता है और जुकाम में भी बहुत ही अच्छी राहत मिलती है। तो बेसिकली एक दवाई का काम करेगा ये, और खा के और ओढ़ के सो जाना है। और जब पसीना आएगा ना तो जुकाम और जो गला है, बुखार है, वो सब में रिलीफ मिलता है। तो बस मैं अपने लिए यही कर रही हूँ। तेलन साहब जा चुके थे ऑफिस और आज लकी की भी तबीयत बहुत ख़राब थी और डॉक्टर भी बुलाए थे, बाकी डॉक्टर ने तो भाई जवाब दे दिया उसका। अब ये जो है बेसन का जो जो दवाई मैंने बनाई है, बनने के बाद एक चम्मच इसमें घी ऐड ज़रूर करना है, क्योंकि टेस्ट भी बढ़ जाता है, टेक्सचर भी बढ़ जाता है। अब यहाँ पे ये होगी है मेरी दवाई यानी बेसन का हलवा रेडी। तो इसी के साथ इस व्लॉग का मैं एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे नए दिन में एक नई ऊर्जा के साथ। Bye bye.